तो काम की खबरों में राजस्थान में पूर्वर्ती कॉंग्रेस सरकार के दौरान शुरू की गई राजीव गांधी स्कॉलर्शिप फॉर एक्सिलेंस यूजना के तहट अब नई सरकार विदेश के साथ देश के नामी शिक्षन संस्थाओं में भी करवाईगी होनहार बच्चों की पढ़ाई राजस्थान में प्रशास्निक फेर बदल का सिलसिला है जारी अब 106 RAS और 74 अतिरिक्थ पूलिस अधिक्षकों के तबादले राजस्थान की अधिनस्त अदालतों में वकील के निधन पर अब निर्धारित समयावधी के लिए ही रहेगा न्याइक कार्यस्थगित नहीं चलेगी बार असोसियेशन की मनमानी राजस्थान बार काउंसिल ने हाई कोट को बताया राजस्थान हाई कोट ने टॉंक, भीलवाडा, नागोर, राजसमंद, जालोर और ब्यावर जिलों में बजरी के 22 खनन पट्टों की इनिलामी पर लगा दी है रूक राजस्थान में अब जन प्रतिनिधियों की सिफारिश पर ही खुल सकेंगे नए स्कूल और अस्पताल पाकिस्तान से लगे सरहदी जिले जैसल मेर की पोकरन फील्ड फाइरिंग रेंच में 12 मार्च को भारतिय सेना का भारत शक्ती नाम का प्रदर्शन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आने की संभावना जैपुर के जगतपुरा इलाके के रामनगरिया में एक निर्मानाधीन कमर्शल भवन में बिना मानकों के पालन के खुदाई के दौरान तीन मजदूरों के दबने से मौत प्रोजेक्ट मैनेजर मौके से भागा राजस्थान परिटन भाग के अतिरित निदेशक संजय पांडे महिला उत्पीडन के दोशी पाए जाने पर सेवा से किये गए बरखास्त और इसा के बाद अब राजस्थान में भी लोगों को घर बैठे ऑनलाइन ड्राइविंग लाइसेंस और वाहन का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिल सकेंगे अगले महिने से शुरू होगी ए लाइसेंस और ए आरसी देने की सुविधा परिमन विभाग भेजे का लिंक रेलवे ने ओफिसर्स गेस्ट हाउस और हॉलिडे होम की ओनलाइन बुकिंग शुरू की अब कमरे बुक कराने के लिए नहीं पड़ेगी सिफारिश की जरूरत जैपुर दिल्ली और उटी से शुरू आत हिमाचल प्रदेश और दिल्ली में अब हर वयस्क महिला को राज्य सरकार की तरफ से मिलेगी सम्मान निधी हिमाचल में पंधरा सो रुपए प्रतिमा और दिल्ली में एक हजार रुपए हर महिने मिलेंगे दिल्ली के मुखी मंत्री अर्विंद केजरिवाल आठवे समन पर भी एडी के समक्ष पेश नहीं हुए विधान सभा के बजट सत्र के बाद वे एडी को उनके सवालों का जवाब वर्चो ली देंगे सुप्रीम कोट ने आमादमी पार्टी को राउज एवेन्यू कोट की जमीन पर अतिक्रमन करके बनाया गया अपना कारयाले 15 जून तक खाली करने को कहा है गुजरात से राजसभा के लिए चुने जाने के बाद भाजपा के राश्ट्रिय अध्यक्ष जेपी नढधा ने राजसभा की हिमाचल प्रदेश सीट से दिया इस्तीफा भारतिय रिजर्व बैंक ने IIFL फाइनेंस पर नए गोल्ड लोन देने पर लगाई रोक पहले जारी गोल्ड लोन चलते रहेंगे नेपाल की राजनीती में बड़ा बदलाव प्रधार मंत्री पुष्प कमल देहल प्रचंड ने पूर्व पीम शेर बहादोर देवबा को छोड़ कर चीन समर्थक पूर्व पीम केपी ओली से मिलाया हाथ इदर जार्खंड मुक्ती मोर्चा के स्थापना देवस रैली को संबोधित करते हुए पूर्व मुख्य मंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कलपना अपने पती को साजिश करके जेल भेजे जाने का जिक्र करते भावुक हो गई रोपड़ियों जैपूर में राजिस्थान पत्रुका की ओर से शुरू किये गए स्पीक आउट कारिक्रम के तहट आमेर रोड स्थित नगर निगम कॉलोनी के चित्रकूट गार्डन में आयोजन कल सुबह नौ बजे से मुंबई में खेले गए रनजी ट्रॉफी के पहले से में फाइनल मुकाबले में तमिलनाडू को पारी और सत्तर रन की करारी शिकस्त देकर मुंबई पहुँची 47 वी बार फाइनल में आस्ट्रेलिया के पैट कमिंस आई पील में होंगे हैदराबाद सन्राइजर्स के नए कप्तान कमिंस को हैदराबाद ने 20 करोर 50 लाक रुपे में खरीदा था भारतियकुष्टी संग की चैन ट्राइल रोके जाने की मांगवाली बजरंग पूनिया समेत चार पहलवानों की याचिका पर दिल्ली हाइकोट का केंदर सरकार और भारतियकुष्टी संग को नोटिस अगले सुनवाई साथ मार्च को राजिस्थान में कम नहीं हो रही सरदी माउं टावू में राद का तापमान माइनस दो डिग्री पहुंचा 10 थानों पर पारा 10 डिग्री से नीचे जैपूर में 3 डिग्री की गिरावट के साथ न्यूनितम तापमान 10.2 डिग्री दर्ज राजेपाल एवं कुलाधिपती कलराजमिश्र ने जैपुर्ष्थित डॉक्ट भीम राव अंबेटकर विधी विश्विद्याले के कुलपती पद पर प्रफेसर निष्ठा जैस्वाल को नियुक्त किया है वेहिमाचल प्रदेश राश्ट्रिय विधी विश्विद्याले की कुलपती रह चुकी है राजस्थान लोग से वायोग को सूच्राइवम जनसंपर्क विभाग में जनसंपर्क अधिकारी के छे और क्रिशी विभाग में क्रिशी अधिकारी के 25 पदों के लिए सरकार से अभियर्थ ना मिली आविदन कल 7 मार्च से लेकर 5 अप्रेल तक भारत इलेक्टरोनिक्स लिमिटेड में 541 विभिन पदों के लिए ऑनलाइन आविदन की अंतिम तारीक 13 अप्रेल RPSC की Agricultural Officer के 25 पदों पर भरती के लिए उनलाइन आवेदन की अंतिम तारीक पांच अप्रे शिक्षा विभाग चंडीगर में ट्रेंट ग्राजुएट टीटर्स की 303 पदों के लिए उनलाइन आवेदन की अंतिम तारीक 18 मार्च